दोस्तों, जैसे कि आप सभी कुछ दिनों से देख ही रहे हैं, जब से भारत का Chandrayaan 3 चंद्रमा की कक्षा में पहुंचा है तभी से बहुत सारे सोशल मीडिया चैनल पर ऐसा दिखाया जा रहा है कि चंद्रमा पर Chandrayaan 3 को एलियंस होने के सबूत मिले हैं। इस बात में कितनी सच्चाई है तो चलिए जानते हैं इसके बारे में पूरा विस्तार से। दोस्तों, जब से भारत ने Chandrayaan 3 मिशन लॉन्च किया है तभी से सभी दूसरे देशों के वैज्ञानिकों की नज़र हमारे देश के Chandrayaan 3 पर बनी हुई है, क्योंकि जब से हमारा Chandrayaan 3 चंद्रमा की कक्षा में पहुंचा है तभी से आश्चर्यचकित खुलासे करता ही जा रहा है। Chandrayaan 3 में लगे एआई के द्वारा बहुत सारी वीडियो और फोटो इसरो के सेंटर पर भेजी जा चुकी है और अब ये कहा जा रहा है कि Chandrayaan 3 में लगे एआई ने कुछ ऐसी फोटो और वीडियो इसरो केंद्र पर भेजी है जिससे ये दावा किया जा रहा है कि चंद्रमा पर एलियन भी हो सकते हैं। इस बात में कितनी सच्चाई है जानेंगे इस वीडियो में, लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करें उससे पहले मेरा आपसे अनुरोध, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके आगे बढ़े और पूरा वीडियो जरूर देखें। दोस्तों, चंद्रमा पर पहले अमेरिका, रूस और चीन के द्वारा सॉफ्ट लैंडिंग की जा चुकी है, लेकिन अभी तक कोई भी देश चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर अपने किसी भी चंद्रयान को लैंड करवाने में सफल नहीं रहा है। और अभी रूस के द्वारा छोड़ा गया लूना 25 भी क्रैश हो चुका है, जो चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरने के लिए छोड़ा गया था। चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर बहुत अंधेरा है और बहुत ज्यादा ठंड है और यह माना जा रहा है कि यहाँ पर एलियन का बसेरा भी हो सकता है। अभी हमारा Chandrayaan 3 चंद्रमा की सतह पर उतरा भी नहीं है, लेकिन इसरो सेंटर पर लगातार चंद्रमा की सतह की वीडियो और फोटोग्राफी भेजता जा रहा है। क्या Chandrayaan 3 को चंद्रमा की सतह पर एलियंस होने के सबूत मिले हैं? इसको जानने से पहले ये जान ले कि चंद्रमा पर पहले किस देश को एलियंस के सबूत मिले हैं। 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को चांद पर पहली बार इंसान पहुंचा था। पूरी दुनिया इस घटना के 50वें साल को सेलिब्रेट कर रही है। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के अपोलो 11 से नील आर्मस्ट्रॉन्ग, माइकल कॉलिंस और एडविन एल्ड्रिन ने पहली बार चांद पर कदम रखा था। इसके 50 साल बाद नासा ने एक और रहस्य का खुलासा किया, जिसमें बताया जा रहा है कि चांद पर एक प्राचीन एलियंस शहर था। दरअसल नासा ने कुछ तस्वीरें जारी की हैं जिसमें चांद के उस तरफ की भी तस्वीरें हैं जहां काफी अंधेरा है। नासा द्वारा जारी की गई चांद के अंधेरे पक्ष की तस्वीरों ने इस विश्वास को हवा दे दी है कि पृथ्वी का निकटतम पड़ोसी चांद एक अद्भुत रहस्य छिपा रहा है, और वो रहस्य है कि चांद पर एलियन का एक प्राचीन शहर होना। मिरर की एक रिपोर्ट के अनुसार नासा द्वारा जारी की गई कुछ तस्वीरों में चौकोर आकार की चट्टान को पुरानी इमारतें बताया गया है। उनके अनुसार इन संरचनाओं को लाखों साल पहले छोड़ दिया गया था, इसलिए अब यह माना जाता है कि एलियंस अब चांद पर नहीं रहते हैं। स्कॉट सी वॉरेन का मानना है कि प्राचीन शहर में एक बंदरगाह भी शामिल हो सकता है।
वहीं अन्य सिद्धांतकारों का दावा है कि अभी भी एलियंस चांद पर रहते हैं, हालांकि अभी तक इस बात की पुष्टि नहीं हो पाई है। नासा ने चांद पर मानव अभियान की 50वीं सालगिरह पर करीब 400 फोटो जारी किए हैं, जिनमें से कुछ चौंकाने वाले हैं। इन फोटोज को the NASA archive 60 years in space में भी शामिल किया गया है। बता दें कि अपोलो 11 मिशन ने चांद के लिए 16 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को फ्लोरिडा के कैनेडी स्पेस सेंटर से उड़ान भरी थी और उसे चांद तक पहुंचने में आठ दिन लगे थे। और अब बात करते हैं हमारे Chandrayaan 3 की। Chandrayaan 3 का लॉन्च सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से 14 जुलाई 2023 शुक्रवार को भारतीय समय अनुसार दोपहर दो बजकर पैंतीस मिनट पर हुआ था। ये यान चंद्रमा की सतह पर 23 अगस्त 2023 को भारतीय समय अनुसार सायं शून्य पाँच बजकर सत्ताईस मिनट के आसपास उतरेगा। दोस्तों, जैसा कि आप अच्छे से जानते हैं, हम इंसान चांद से लेकर मंगल तक हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं कि अंतरिक्ष की दुनिया के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी हासिल कर पाए। और कहा तो ये भी जा रहा है कि एलियंस का रहस्य भी अंतरिक्ष में छुपा हुआ है। तभी तो चांद पर सबसे पहला कदम रखने वाले इंसान नील आर्मस्ट्रॉन्ग और बट एल्ड्रिन ने एलियंस को लेकर बहुत बड़ी बात कही थी, जिसे सुनकर किसी के भी होश उड़ जाए। धरती से तीन लाख चौरासी हजार चार सौ किलोमीटर दूर एलियन का बसेरा चांद पर हो सकता है। आपको जानकारी के लिए बता दें कि 260 डिग्री गर्मी से लेकर माइनस 280 डिग्री की ठंड तक हर एक चीज एलियन झेल सकते हैं। इतना ही नहीं, कहा तो ये भी जाता है कि एलियन सैकड़ों सालों तक जीवित रहते हैं और इन्हीं सारी चीजों को जानने के लिए चांद पर गहन अध्ययन चल रहा है, क्योंकि चांद पर इंसानों ने कई बार कदम रखा है और वहां से मिट्टी और कई प्रकार के धातु रिसर्च के लिए सैंपल के तौर पर धरती पर लाए हैं, जिसकी जांच करने पर पता चला कि चांद की सतह पर पानी मौजूद है लेकिन बर्फ रूप में जमा हुआ है। और अब हमारे मिशन Chandrayaan 3 के द्वारा चंद्रमा की सतह पर काफी तरह के गड्ढों को देखा गया है, जिससे ये पता चलता है कि यहाँ पर बर्फ रूप में पानी मौजूद है। लेकिन अभी तक हमारे Chandrayaan 3 के द्वारा कोई भी ऐसी इमेज या किसी भी ऐसी जगह को नहीं देखा गया है जहां से यह पता चले कि चंद्रमा पर एलियंस मौजूद है। और यदि इस मिशन के द्वारा एलियंस का कोई भी सबूत मिलता है तो उसकी जानकारी आपको इसरो रिसर्च सेंटर और हमारे चैनल पर मिल जाएगी। तो दोस्तों, अभी के लिए बस इतना ही। और यदि आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।